बिना छिलके वाले आम खाने के लिए सबसे पहले हम एक आम को लेंगे। आम को बिल्कुल अच्छी तरह से धो लें। धोने के बाद हम एक शार्प नाइफ को लेंगे और इस तरह आम को हम छील लेंगे, यानी उसके सेल्स को निकाल लें। अगर आप इस तरह बच्चों को भी आम देंगे तो बच्चे बहुत ही पसंद से आम खाएंगे। वैसे अभी कोरोना का समय चल रहा है तो हम सफाई का विशेष ध्यान देंगे और आम को इस तरह हम छील करके खाएंगे। वैसे भी आप इस तरह आम को खाएंगे या किसी को भी देंगे तो आम को बहुत ही पसंद करेंगे। और एक आम के जगह आप दो आम खा लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने इसे बहुत अच्छी तरह से छील लिया है। तो सबसे पहले हम ये साइड वाले आम को इस तरह निकाल लेंगे और इसे अब हम छोटे छोटे इस तरह टुकड़ों में काट लेंगे। अगर आप इस तरह आम किसी को भी देंगे तो जिसका मन नहीं भी होगा खाने का तो वो आम खा लेगा। तो यहाँ देखिए मैंने इस पल्प को काट लिया है। अब हम क्या करेंगे कि ये जो गुठली है इसमें से भी साइड के ये जो आम का गुद्दा होता है उसे हम निकाल लेंगे और इसे भी हम काट लेंगे। तो यहाँ देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी आम का बिना छिलके वाला आम बनके रेडी है। तो आप इसे इस तरह फॉक से खाएं। तो ये हमारा बिना छिलके वाले आम बनके रेडी है। मैं अभी आपको एक और तरीके से बताती हूँ कि आप आम को किस तरह इसके पल्प को निकाल सकेंगे। तो आम को इस तरह काट लें। काटने के बाद हम इस तरह आम के पल्प को बीच में काट लेंगे। बस आपका आम का पल्प निकल गया। ये देखिए, तो आप इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं या आम के जो पल्प है ऐसे निकाल लें और आसानी से इसे खा सकते हैं। तो ये बहुत ही मैंने आपको बहुत ही आसान तरीका बताया है कि आम को आप किस तरह खाएं। तो आम को आप भी इसी तरह छील करके खाएं, छिलकों के साथ आम को नहीं खाएं। खूबसूरत भी लगेगा और टेस्टी भी।